जिन्होंने सोचा तक नहीं होगा कि आज मैं मरूंगा, है ना? कितने लोग ऐसे थे, सोचा नहीं कि आज मैं मरूंगा। आज क्या हम ये जितने यहां पर आए, क्या हम लोगों ने आज सोचा था कि आज हम मरेंगे? नहीं। कल भी नहीं सोचते हम, परसों भी नहीं सोचते, हमको ये सोच ही नहीं आती कि आज हम मरेंगे। नहीं नहीं नहीं, कभी भी मर सकते, ये याद रखो, कभी भी मर सकते, आज भी मर सकते, अभी मर सकते, कल मर सकते, रात को मर सकते। याद रहे मौत हमेशा। तो कितने लोग ऐसे थे जिन्होंने सोचा तक नहीं कि आज मैं मरूंगा, लेकिन मरे नहीं, मरे। रात को सो गए आराम से, खाना खा के पानी पी के अपने बच्चों से बात करके आराम से सो गए, लेकिन सुबह उठने तक लाश बन गए। कितने लोगों को नहीं देखा, अभी अच्छे थे, खाना खाए, चाय पिए, बैठे, अचानक गिर गए, सीने में दर्द बोले, हार्ट अटैक आ गया, बच्चे पहुंचने पहुंचने तक मर गए, हॉस्पिटल ले जाने ले जाने तक मर गए। कितने लोगों को हमने नहीं देखा। कितने लोग ऐसे थे जो घर, घर से तो निकले सही सलामत, लेकिन रास्ते में ही एक्सीडेंट हो गया, मर गए। सोचा नहीं था कि हम मरेंगे, लेकिन मर गए। ऐसे ही हमारे साथ भी होगा, हम भी नहीं सोचेंगे मरेंगे, लेकिन मर जाएंगे। मौत आएगी, किसी को नहीं छोड़ सकती है मौत। तो मौत, मौत, मौत एक ऐसी चीज़ है, ये मौत ने कितनी माओं के गोद को खाली कर दिया। इस मौत ने कितनी माओं के गोद को खाली कर दिया। इस मौत ने कितने बच्चों को यतीम कर दिया। इस मौत ने कितनी औरतों को बेवा कर दिया। इस मौत ने कितने लोगों की खुशियां छीनी। इस मौत ने कितने घरों को वीरान कर दिया। इस मौत ने कितने ख़ानदानों को बर्बाद कर दिया। इस मौत ने कितने लोगों के अरमानों को दफन कर दिया। इस मौत ने कितने लोगों के ख्वाहिशों को ख़त्म कर दिया। यह मौत हमारे साथ भी यही होना है, हमारे पास भी आएगी ये मौत। याद रखो, ये जो मौत आती ना, ये जब मौत आती ना, हालत आज इतनी है अच्छी कि आज हम एक मिनट में बहत्तर मर्तबा आसानी के साथ सांस लेते हैं। एक मिनट में बहत्तर मर्तबा, सेवेंटी टू टाइम्स आसानी के साथ सांस लेते हैं। लेकिन जब मौत आएगी ना, मौत का वक्त करीब आएगा ना, एक एक सांस के लिए तड़पना पड़ता है। देखे ना कोरोना के पेशेंट्स को, हम कितने लोगों को देखे बेचारे तड़प रहे थे, सांस नहीं निकल रही थी, सांस में तकलीफ हुई, मुश्किल हुई, मांग रहे थे करोड़ों रुपए हमारे चले जाए कोई बात नहीं, पूरी जायदाद बेच देंगे कोई बात नहीं, लेकिन एक सांस, एक सांस जो भी अटक रही है, मेरी सांस सही निकले, बस आराम की सांस ले सकूं, इस सांस के लिए हर चीज कुर्बान करने के लिए तैयार थे। लेकिन जब मौत आएगी ना, तुम करोड़ों रुपये डाल दो, इस सांस को वापस नहीं ला सकते।
अटक अटक के जब रूह निकलेगी, सांस निकलेगी तो क्या हाल होगा। याद रखो इस मौत को, मौत जब आएगी ना, मौत अपनों को दूर करती है, मौत अपनों से दूर करती है। तो ये अपनों से दूर होना, ये अपनों को दूर करना, ये बड़ी तकलीफ वाली चीज़ है। इतनी आसान चीज़ नहीं है कि मैं मेरे बेटों को छोड़ के चले जाऊं, मैं मेरे माँ बाप को छोड़ के चले जाऊं, मैं मेरे घर वालों को, बहनों को छोड़ दूं, या मेरे आंखों के सामने मेरा बेटा मर जाए, मेरे आंखों के सामने मेरा शौहर मर जाए, मेरे आंखों के सामने मेरी बीवी मर जाए, उन सबको छोड़ के मैं अकेला कहीं पर चले जाऊं, ये कोई आसान बात नहीं है। ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, बड़ी तकलीफ़ वाली चीज़ है। अपनों को, बच्चों को छोड़ के जाना बड़ा दर्द होता है, बड़ी तकलीफ़ होती है, दिल कटता है। इसीलिए अल्लाह ताला भी सूरह मोमिनून की आयत नंबर 99 और 100 में बड़ी अहम नसीहत रखा इस आयत में। क्या नसीहत है? हत्ता इज़ा जाअ अहदहुमुल मौत क़ाल रब्बिर्जिऊन लअल्ली अअमलु सालिहन फीमा तरकतु कल्ला। अल्लाहु अकबर। क्या फरमाते हैं अल्लाह ताला इस आयत में? यहाँ तक कि जब इंसान इनमें से किसी को मौत आने लगती है तो कहता है, अये मेरे परवरदिगार मुझे वापस लौटा दे। हत्ता इज़ा जाअ अहदहुमुल मौत क़ाल रब्बिर्जिऊन। मौत जब आएगी इनमें से किसी को तो कहता है, आय अल्लाह मुझे छोड़ दे, आय अल्लाह मुझे वापस लौटा दे। क्या करेगा? लाअल्ली आमलु सालिहा, अपनी छोड़ी हुई दुनिया में जाकर अल्लाह अब नेक काम करूंगा, नेक काम करूंगा, अल्लाह छोड़ दे, नेक काम करूंगा, छोड़ दे। देखिए, मौत का फरिश्ते को देखने के बाद इंसान की ख्वाहिश होती, कहते इंसान की तमन्ना होती। अल्लाह ताला इस आयत में हम लोगों को अभी से बता दिया, देखो मरते वक्त तुम ये पुकार ना पुकारोगे, मरते वक्त तुम ये रोना रोओगे, उससे बेहतर है कि वो रोना अब रो, उससे बेहतर है कि उस वक्त ख्वाहिश करो, अब ख्वाहिश करो, अभी बदलो। उस वक्त बदलने की जो कोशिश करोगे, उस वक्त बदलने की जो पुकार पुकारोगे, अभी बदलो ना, अभी नेकी के मौके को मत गवाओ ना, अभी तुम्हारे पास वक्त है ना, अभी तुम्हारे पास टाइम है ना, अभी तब्दील करो ना अपनी ज़िंदगी को, किसी और के लिए अपनी इस कीमती वक्त को मत गवाओ जिस वक्त के ताल्लुक से तुम मौत के फरिश्ते को देख के रहोगे, देख के बोलोगे अल्लाह मुझे छोड़ दे, अल्लाह मुझे छोड़ दे। अगर किसी से।